राधी राधी दोस्तों कैसी हो आप लोग आसकी हमारी कहानी का नामें बैजती ओ माई गौड टूड़े इस वेरी होट डे क्या कहरी ओ बहु मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है रस्वी में खड़े हुई निर्माला जी अपनी बहु से कहती है तो बहु कहती है ओ हो कि आपको तो अंग्रजी आती ही नहीं है तो आप मेरी अंग्रजी की भासा को कैसी समझेंगी मैं बस इतना कह रही हुँ कि आज कितनी गर्मी है इस गर्मी में रश्वी में काम करना मेरे लिए बहुत मुश्किल होता है माजी मैं तू चली इधर से मैंने सबजी काट दी है और आटा लगा दिया है आप रोटिया निकाल देना मुझसे इतनी गर्मी में रस्वई में काम नहीं किया जाता ओ माई गौड वेरी होट डे यानि आज का दिन बहुत गर्म है कहकर निसी रस्वई से निकल गई निसी का ये एक दिन का नहीं था जब वह सासू मा के सामने अंग्रेजी बोलके उनकी बैस्टी करती हो जब से इस घर में आई है तब से किसी ना किसी बात पर वह अपनी सासू मा की बैस्टी करती ही रहती है और उसे पता है कि उसकी सासू मा को अंग्रेजी नहीं आती तब भी जब देखो तब अपनी सासू मा के सामने अंग्रेजी ज़ाटी रहती है बेचारी निर्मला जी उसकी अंग्रेजी की बातों को समझ नहीं पाती तो पूछती है कि क्या ब निकाल देती बेटा बहु सभी डाइनिंग टेबल पर बैठ गए निर्मलाजी अपने कमरे में गई और अपने पती जो की अभी तक सुबा के ही नियूज पेपर में गुशे हुए हैं नियूज पेपर की एक एक लाइन को पड़ लेते हैं तब जाकर उनको सुकून मिलता है यहां तक कि जो एंड वाली लाइन होती है उसको भी नहीं छोड़ते उनके हाथ से नियूज पेपर को छूपाते हुई निर्मलाजी कहती है नियूज पेपर पड़कर आपको पेट भर गया हो तो चलो कुछ खाना खालो अपनी चस्मी को नाक पर खिसकाते हुए चंदरभ मैं बुढ़े नहीं हुई हूँ चंदरभरकास जी अपनी पतनी की बात को सुनकर हसने लगते हैं और कहते हैं आचा चलो खाना खा लेते हैं नहीं तो बेटे बहु कहेंगे कि बुढ़े बुढ़िया फिर से बात करने लगे डाइनिंग टेबल पर सभी बैठकर खाना खान लगे तफि निर्मला जी के बेटे बीबेग को अचानक से खासी होने लगी बीबेग के पास बैठी हुई निर्मला जी की बहु उनसे कहती है प्लीज गिब में वन गलास ओफ वाटर निर्मला जी को समझ में ही नहीं आया कि उनकी बहु क्या कह रही है तो बहु भड़कती कब से पानी मांग रही हूँ पानी नहीं दे सकती हो बेटा मैंने पानी देने के लिए हाथ में गलास तो लिया है लेकिन तुमने अंग्रेजी में कहा तो मुझे समझ नहीं आया कि तुम्हें क्या चाहिए इसलिए मैंने पानी का गलास आगे नहीं बढ़ाया ओहो माजी मैं तो फिर से भूल गई कि तुम्ही तो अंग्रेजी का ABCD भी नहीं आता तो फिर मेरी अंग्रेजी को क्या जानोगी चंदर भूसन जी अपनी बहु कामू ताकते रह गए लेकिन वह तो उनके लिए भी रोज काहीं था आए दिन वहु निर्मला जी को उनकी अंग्रेजी को ले करके कुछ न कुछ बैस्ति कर ही देती थी चंदर भूसन जी को भी ये सब कुछ अच्छा नहीं लगता था कई बार उन्होंने इस बारे में अपने बेटे से भी बात की लेकिन वहु अपनी हरकतों से बाज ही नहीं आती थी उसे अपनी पढ़ाई का बहुत ज्यादा घमंड था कि मैं आज के जबाने की बहुत ही पढ़ी लिखी लड़की हूं मुझी तो अंग्रेजी आती है साधी के पहले तो मैं जोब भी करती थी मैं तुम्हारी तरह नहीं हूं जो साधी के बाद अपनी पूरी मजी नहीं आता था एक दिन निसी ने घर पर अपनी सहलियों को बुला कर किटी पाटी रखी उसे दिन चंदर भूसन जी अपनी खेती बाड़ी के काम को देखने के लिए पैत्रिक गाउं गई हुए थे बेटा भी अपने ओफिस के लिए निकल गया घर में सिर्फ निर्मल मजी से कह दिया था कि माजी कल मेरी किटी पाती है और मैं अपनी किटी पाती घर पर ही रख रही हूं तो बहुत सारा खाना बनाना पड़ेगा मैंने खाने की लिस्ट बना कर डाइनिंग टेबल पर रख दी है घर में जो कुछ नहीं है वो सुबा सुबा ही मंगा लेना और सारा कुछ बना देना निर्मलाजी डाइनिंग टेबल पर बहु की रखी हुई लिस्ट को उठा कर देखती है तो उन्हें कुछ भी समझ नहीं आता क्योंकि बहु ने तो सारा सामान अंग्रेजी में लिखा है लेकिन वह अपनी बहु के पास जाकर पुछना नहीं चाहती है क क्योंकि अगर बहु के पास जाकर पुछेंगी कि बेटा इसमें क्या लिखा है तो बहु फिर से उनकी बैस्ती कर देगी कि आपको अंग्रेजी पढ़ने नहीं आती इसलिए वह सुबा उठकर की बहु का बनाया हुआ परचा दुकान पर लेकर गई और जो जो समान था वह नहीं दूर IS था मन रस्वई में जाकर के रख देती है नहां ध्वाकर पूझा पाट करने के बाद वह रस्वई में बहु की बतायी गई सारे चीजों को बनाने लगी हलांकि बहु ने कहा था कि वह उनकी सहायता कर देगी लेकिन वह तो अपने कमडे में साज सिंगहार करने में लगी हुई है उसकी सासुमा रस्वई में सुबा से परिसान हो रही है और उसने इतना कुछ बनाने के लिए दे दिया ये नहीं कि जा करके अपनी सासुमा का हाथ बटा दे निर्मलाजी अपनी बहु के द्वारा बताई गई सभी चीजे बेसन का ढोकला दही बड़ राजमा चावल हरी धनिया की चटनी और भी ना जाने क्या क्या बना कर तैयार कर देती है जब सारा खाना बन गया तब बहु सज समरकर रस्वई में आई और बोली माजी मैं आपकी कुछ सहायता कर दू क्या अपनी बहु को तैयार देख करके निर्मलाजी कहती है ना बहु पुरेने दो अगर आती तो पहले ही आ जाती आप तो तुमने नए कपड़े पहन लिये हैं आप कुछ करवाओगी तो तुम्हारी कपड़े भी गंदे हो जाएंगे वैसे भी रसोई का सारा काम हो गया है सिर्फ गैस साफ कर रही है अब वह भी मैं ही कर देती हूँ तुम क्य अपने हाथ गंदे करोगी इतना कहकर निर्मलाची रसोई की सफाई करके अपने कमरे में जाकर के बैठ गई सुबह से काम में लगी है उनकी कमर में भी दर्ध होने लगी इसलिए लेटकर थोरा सा अराम करने लगी अब उन्हें लगा कि उन्होंने सारा कुछ कर दिया है व कि निसी अपनी सासु मा को आवास देते वे कहती है, मा जी मेरी सारे सहलिया आ गई है, आप डाइनिंग टेबल पर सारे खाने के सम्मन लगा दो और उससे पहले फ्रीज में कोल्डरिंग रखी है, ग्लास में निकाल कर सब को दे दो, निसी साथ ही साथ कमरे में आ करके अपनी सासु मा से दो मिठे बोल भी बोल देती है, क्योंकि उसी पता है, उसी अपनी सासु मा से बहुत काम करवाना है, तो चिकनी चुपडी बाते तो करनी ही पड़ेगी, सुबह से काम करवा रही है, निसी ने एक चमच इधर से उधर नहीं की है, तो कम से कम सास की तारिफ ही कर इसलिए चलाक निसी अपनी सास की टारिफ करके उससे सारे काम करवा लेती है निर्मला जी जब किचन से निकल कर बहु के सहलियों को कॉल्डिंग देने के लिए आई तो निसी अपनी सहलियों से अपनी सासों मा का परिचय करवाते हुए कहती है यानि कि इनकर कुछ भी नहीं आता है ये सारा काम धाम मैंने किया है ये ढोकला भी मैंने बनाया है रसोई के कामों से मेरी सास बहुत ड़ती है मैं तो सुबह पाँच बज़े से उठी हूँ और ये सारा काम मैंने ही किया है निसी की सहेलिया भी तारिफ करते हुए कहती है वाओ very tasty डोकला तो बहुत अच्छा बनाया है बाद में कुछ सहेलिया निसी की तारिफ करते हुए हिंदी में ही कहती है निसी सच में तुमने ढोक बहुत स्वादिश्ट बनाया है तो निर्मला जी को लगा कि धोकला तो उन्हों ने बनाया है लेकिन निसी की सहलिया उसकी तारिफ क्यों कर रही है निर्मला जी को समझ में आ गया कि बहु ने जरूर अंग्रेजी में कुछ ना कुछ कहा है क्योंकि मुझे समझ नहीं आती है इसलिए ये सहलिया उसकी तारिफ कर रही है मेरी नहीं निर्माला जी जब ट्रे लेकर रस्वी में जाने लगी तो पीछे से एक सहलिय ने निसी से पूछा निसी तुम्हारी सासूमा हमेशा सारी ही पहनती है तो निसी अंग्रेजी में कहती है Yeah, see only weird sari See looks like a made in sari ये हमेशा सारी ही पहनती है सारी में बिलकुल कामवाली की तरह लगती है मैंने तो कितनी बार कहा है कि सुट पहना करो पर इन्हीं तो कामवाली बनकर ही रहना है कुछ समश नहीं आता एक दम से old fashion है ये बात सुनकर निसी की सारी सहलिया खिल खिला कर हसने लगी पिछी पलड कर देखा तो निर्माला जी को इतना तो उम्र का तकाजा था कि वह लोगों की हसी से पहचान जाती थी कि कौन तारिफ में हस रहा है और कौन उनका मजाक उरा रहा है वह निसी की सहलियों की मजाक वाली नजर को पहचान गई कि जरूर निसी ने कुछ कहा है इसलिए उनकी सहलिया उनका मजाक बना रही है निर्माला जी को ये बात बहुत बुड़ी लगी रात भर यहीं सोचती रही कि ऐसा क्या करे जिससे बहु बात बात पर उनकी बैस्ती ना करे क्योंकि आप उनसे ये बैस्ती बरदास नहीं होती वह अपने आपको कोशने लगती है कि उन्होंने अंग्रेजी क्यों नहीं पढ़ी उन्हें अंग्रेजी क्यों नहीं आती आज अगर उन्हें अंग्रेजी आती होती तो वा भी अपनी बहु के साथ अंग्रेजी में बात करती और बहु उनको अनपड गावार नहीं कहती हालांकि निर्माला जी अनपड नहीं है उन्होंने अपने समय पर होम साइंस में बिये किया है उस समय लड़कियों के लिए यहीं सबजिक्ट होते थे लड़कों के लिए गनीत और साइंस रखे जाते थे और लड़कियों को ग्रीव विग्यान और सामाजिक विग्यान दिलाए जाती थी लड़कियों के सिक्षा पर इतना ध्यान भी नहीं दिया जाता था और ना ही उनसे पुछा जाता था कि तुम्हें कौन सा बिशए पसंद है घर का मुखिया फर्म भरते समय लड़कियों के लिए हमेशा ग्री बिज्यान और सामाजिक बिज्यान के बिश्य ही भरता था यहां तक कि उसकी मा को भी पता नहीं होता था कि उसकी बेटी ने कौन से बिसे लिये हैं तो इसमें निर्मला जी की कोई गलती ही नहीं है कि उन्हें अंग्रे जी नहीं आती जैसे तैसे एक दिन गुजर गया दूसरे दिन निर्मला जी के पती आये लेकिन निर्मला जी रात भर सोई नहीं उन्हें अपनी बहु की सहलियों की वह कटू हसी बराबर याद आती रही जिसकी वज़ा से रात भर उन्हें ठीक से निंद नहीं आई चंदर भूसं जी अपनी पतनी के छेहरे को देख कर कहते हैं क्या हुआ निर्मला आज तुम बड़ी उधास लग रही हो कोई बात है क्या निर्मला जी कहती है कोई बात नहीं है जी लेकिन चंद्रभुसन जी बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि उनकी पत्नी ऐसे ही उदास नहीं होती, कोई ना कोई वज़त तो होगी, वह एक दो बार अपनी पत्नी से पुछने की भी कोशिस करते हैं, लेकिन वह टाल देती है, फिर साम को चंद्रभुसन जी रोज ही स साम को मंदिर जाते हैं, और अपनी पत्नी को भी ले जाते हैं, चंद्रभुसन जी ने अपनी पत्नी से मंदिर चलने के लिए कहा, तो उन्होंने आना काने की, लेकिन चंद्रभुसन जी उन्हें जिद करके मंदिर ले गए, मंदिर में आर्ती और पुजा होने के बाद शि कोई बात तुम्हें अंदर ही अंदर बहुत दुखी कर रही है अगर कोई बात है तो मुझे बताओ मेरी पास कोई निवारन होगा तो मैं अवस्य करवाऊंगा पती की बात को सुन करके निर्मला जी कुछ कहने की हिमत जुटा पाती है और कहती है मुझे अंग्रिय जी सिखन कि कल बहुने जरूर मेरी पत्नी के ऊपर अपनी अंग्रेजी जाड़ी होगी और कुछ न कुछ ऐसा कहा होगा जिसकी वज़े से उसे बुरा लगा है अपनी पत्नी के अंग्रेजी सिखने वाली बात को उन्होंने साकरात्मक लिया और कहा अरे वह निर्मला तुम अंग्रेजी सिखना चाहती हो ये तो बहुत अच्छी बात है चलो आजी हम तुम्हारे लिए अंग्रेजी की किसी ट्विशन का पता करते हैं अगर कहीं पर अंग्रेजी की क्लास चलती हो तो हम तुम्हें अंग्रेजी की क्लास लगा देंगे तुम सिख लेना पढ़ाई लिखाई में तो निर्मला जी को हमेशा ही रूची रही है लेकिन साधी के बाद घर गिरस्ती और बच्चों की इतनी सारी जिम्मेदारिया होती है कि अवरते किसी दुसरी काम के लिए या अपने सौक के लिए सोची नहीं पाती उनकी पास इतना स सुचने का समय भी नहीं होता फिर निर्मला जी कहती है कि अगर मैं अंग्रेजी बोलने वाली कोचिंग में अंग्रेजी सिखने जाऊंगी तो कम से कम आने जाने का और उधर सिखने का दो घंटा तो लग ही जाएगा घर पर बेटे बहु क्या कहेंगे कि हम कहां जाते हैं तो बहु हंसी उड़ाएगी कि इस उम्रे में तुम अंग्रेजी सिख रही हो मैं बहु को नहीं बताना चाहती हूँ तुम इसकी चिंता मत करो निर्मला वैसे भी हम मंदिर में दो घंटे के लिए आते हैं साम के समय घर पर तो कोई काम नहीं होता है बेटा आठ बजे तक ओफिस से आता है और बहु भी तब तक अपना फोन चलाती है हम एक घंटा और बोल देंगे कि मंदिर में सतसंग होता है हम दो से तिन घंटे और लगाएंगे एक घंटे मंदिर में बैठ कर दो घंटे तुम आराम से अपना कोचिंग कर लिया करो मैं तुम्हें अपने साथ लेकर आऊंगा और लेकर जाऊंगा निर्मला जी अपनी पती के बात को सुनकर बहुत खुस हो गई उन्हीं लग रहा है कि वह अंग्रेजी सिख जाएंगे मन ही मन बहुत खुस हो रही है ऐसे लग रहा है जैसे उनके पर निकल आए हो एक दिन चंद्रभुसंजी नजदि कि ही एक अंग्रेजी सिखने वाली कलास का पत्या कर लेते हैं जहां पर निर्मला जी का वो एडिमिसन करा देते हैं निर्मला जी ने अंग्रेजी सिखने के लिए कह तो दिया लेकिन जब कलास में जाने की बारी आई तो वो घबड़ा गई वह जब कलास में जाएंगी उन तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, क्योंकि उधर तुम अकेली नहीं हो, जो अंग्रेजी सिख रही हो, तुम्हारी जैसी और भी औरते हैं, जो उधर अंग्रेजी सिख रही है, किसी भासा को या किसी चीज को सिखने की कोई उम्र नहीं होती, हम किसी भी उमर में कुछ भी सि हम जो भी सिखना चाहें उसके लिए स्वतंत्र हैं और कोई दुसरा आ करके ये तै नहीं करेगा कि आप क्या सीखोगे और क्या नहीं हम कुछ भी अच्छा ही सिखने की कोशिज कर रहे हैं तुम किसी की चिंता मत करो और अंग्रेजी सिखने के लिए आगे बढ़ जाओ अपनी पती की बात सुन करके निर्मला जी को हीमत मिली निर्मला जी अंग्रेजी स्पेकिंग के लिए जाने लगी जहां पर अंग्रेजी बोलना सिखाया जाता है वा धीरे धीरे अंग्रेजी बोलना सिख रही हैं दो से तिन महीने में वह कुछ-कुछ अंग्रेजी सिखने लगी थोड़ा-थोड़ा समझने लगी क्योंकि उन्हें अंग्रेजी सिखने का बहुत सोग था घर पर भी रात तक कमरे में बैठ कर और अंग्रेजी बोलने की फ्रेक्टिस करती रहती कभी आइने के सामने खड़े होकर अंग्रेजी बोलने की फ्रेक्टिस करती अपनी लगन से निर्माला जी तीन महीने में ही अंग्रेजी बोलना और समझना सिख गई लेकिन उन्होंने घर में अपने बेटे बहु किसी को भी ये बात नहीं बताई चार महीने बाद बहु ने पहन कर अपनी बहु की सहेलियों की आवाभगत कर रही हैं पिछली बार की तरह निसी ने इस बार भी सारा खाना अपनी सासुमा से बनवाया और उसका सारा क्रेड़ेट अंग्रेजी बोलकर खुद पर ले लिया इस बार भी वहीं कर रही थी उसने अंग्रेजी में सब को कि ये खाना उसनी बनाया है लेकिन पास में ही खर निर्मला जी उसकी सारी अंग्रेजी समझ गई और उसकी बात को करतीव बोली नो-नो निसी दीड नोट मेड दिस फूड आई मेड दिस बल्कि मैंने बनाया है लाइस्ट टाइम में भी मैंने ही बनाया था अपनी सासो मा की अंग्रेजी सुन करके निसी और उसकी सारी सहलिया निर्मला जी को हकी बकी देखती रह गई उसकी सासो मा अंग्रेजी बोल रही है उसकी सारी अंग्रेजी की बातों को समझ रही है निसी के पैरों के नीचे जमिन खिसक गई मा जी आपको अंग्रेजी आती थी, फिर आपने अभी तक क्यों नहीं बताया मुझे, मुझे तो लगा कि आपको अंग्रेजी की ABCD भी नहीं आती, निर्मला जी कहती है, जरूरी नहीं कि हर चीज का बाखान ही किया जाए, मैं तुम्हारी तरह नहीं हूँ निसी, जो अपने किसी गुन से किसी दुसरे को नीचा दिखाए अगर कोई व्यक्ति अपने गुन से किसी दुसरे को नीचा दिखा रहा है तो मेरी नजर में वह उसका गुन नहीं बलकी और गुन है इसलिए बेटा आज से किसी को कम आकने का काम मत करना कोई किसी से कम नहीं है आज के जबाने म उसके पेट में तो खलबली मच रही थी कि कब वह पूछे कि उसकी सासु माने आखिर कार अंग्रेजी सिखी कब है निर्मला जी अपनी बहु को अंग्रेजी सिखने की सारी कहानी बता देती हैं जिसको सुनकर निसी चौक गई कि 60 वर्स की उम्र में भी उसकी सासु माने ही मन सोच लिया कि अब वह अपनी सासू मासे कभी जिन्दगी में पंगे नहीं लेगी क्योंकि आज निर्मला जी ने अपनी वहू के बार बार अपमान करने पर अंग्रेजी सिख करके एक ज़नाटे दारत थपर मारा है जिसकी कसक उसके दिलों दिमाग में हमेशा रहेगी प हमें कमेंट करके जुरूर बताईएगा धन्यवाद